हेलो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को बता दें अनअकैडमी अनअकैडमी जो इंडिया का एक टॉपेस्ट एजुकेटिंग ऐप है, जहां पर देखिए आप सभी के लिए let's crack it C S I R N E T दो हज़ार इक्कीस free live classes by India top educator on Unacademy platform. आपको अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर फ्री लाइव क्लासेस मिलने वाले हैं C S I R N E T दो हज़ार इक्कीस के लिए। देखिए यहाँ पे टॉप एजुकेटर जो आपके हैं Jyoti Kumari ma'am, Virendra Singh sir, Mota Ram sir and Raksha Mishra ma'am, <clears throat> जो आप सभी के लिए सभी देखिए सब्जेक्ट सीरीज़ को लेने लाने वाले हैं। और साथ में यहाँ पर देखिए सभी का डेट दिया गया है कि कब से स्टार्ट हो रहा है इनका और कितने टाइमिंग में होगा। सेट रिमाइंडर एंड फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें, आप सभी लोग अगर start your C S I U G C N E T preparation early and beat the price hike. <clears throat> तो आप लोग अगर दोस्तों एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाना चाहते हैं, टेन परसेंट का आप सभी को एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलने वाला है। अगर आप लोग देखिए फ्रेंड्स एग्ज़ाम ट्वेंटी, एग्ज़ाम ट्वेंटी इस कोड को याद रखिए, एग्ज़ाम ट्वेंटी। अगर आप एग्ज़ाम ट्वेंटी को इस एग्ज़ाम ट्वेंटी कोड को यूज करते हैं तो आप सभी को दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलने वाला है। एंड साथ में दोस्तों ये भी बता दें, आप लोग चाहें तो किसी भी सब्जेक्ट में मेरा इस कोड को यूज कर सकते हैं। किसी भी, किसी भी क्लास के लिए, किसी भी कोर्स के लिए आप लोग हमारा इस कोड को यूज यूज करेंगे तो आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा मिलने वाला है डिस्काउंट अगर कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं। और साथ में आपको अगर ये कोड यूज कर लेते हैं तो आपको free live classes, free quizzes, free test मिलेंगे बिल्कुल मुफ्त। तो अभी जाइए डिस्क्रिप्शन चेक करिए। थैंक यू दोस्तों। तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam updates हैं। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाला आपके यूपी polytechnic 2021 के letral Entry के लिए ज़रूरी qualifying paper क्या है, क्या इसका पेपर होगा, टोटल कितना पेपर देना होगा, किस सेमेस्टर में कितना पेपर होगा। अगर डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन लिया है तो ये वीडियो जरूर देखें, नहीं तो दो साल बर्बाद। पूरा डिटेल में बताता हूँ क्या क्या प्रोसेस है। हालांकि इस टॉपिक को मैं बनाना नहीं चाहता था, लेकिन काफ़ी लोगों का तो टोटल देखिए यहाँ पे मैं पूरा प्रोसेस, पूरा प्रोसेस बताने वाले, पूरा सब्जेक्ट बताने, क्योंकि हालांकि ये दोस्तों टॉपिक नहीं था मेरा, मैं सोच रहा था नहीं बनाऊँ। हालांकि हम मुझे ये वीडियो हर साल बनाना पड़ता है, जब नए स्टूडेंट क्या होता है सेकेंड ईयर डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज होते हैं, काफ़ी ज़्यादा उनको कन्फ्यूजन होता है, क्लास में आते हैं, काफ़ी लोग उनका सेकेंड ईयर में होता है उनको कन्फ्यूज कर देते हैं, नहीं तुमको सब्जेक्ट का इस पेपर नहीं देना होगा, qualify paper फर्स्ट ईयर का पेपर देना नहीं होगा, कुछ लोग कहेंगे देना होगा, कुछ लोग कहेंगे एक देना है, किसी लोग कहेंगे कोई कहेगा पूरा देना है। तो काफ़ी लोग कन्फ्यूजन होता है, काफ़ी लोग स्टूडेंट इससे सोचकर पैनिक हो जाते हैं, यार छः सब्जेक्ट qualifying paper देना है कैसे होगा। हालांकि मैंने खुद letral Entry लिया था और अपना खुद क्वालिफाइंग किया हूँ सेल्फ स्टडी से आपका, क्योंकि वो क्लास नहीं चलता है। अगर आप लोग ट्वेल्थ किए हैं तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप लोगों को अच्छे से पूरा क्लियर करा दिया जाएगा। कैसे मैं बताता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैंने जब किया था तो मैंने खुद से सेल्फ स्टडी की थी और किया था। हालांकि अब तो बेस्ट ऑप्शन में आपको मिल जाएगा कि मैथ का, अप्लाइड मैथ फर्स्ट का अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट का एंड अप्लाइड केमिस्ट्री का आपके लिए मैं रेगुलर क्लासेस जो चला रहा हूँ उसमें अगर पढ़ेंगे तो आपका बैक बिल्कुल नहीं लगेगा, आप लोग क्लियर कर लेंगे उसको। तो आप हमारे चैनल से जुड़िएगा और जाके सभी वीडियो अप्लाइड मैथ के देखिए। playlist अप्लाइड मैथ का फर्स्ट का मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, नहीं जाके डायरेक्ट देख सकते हैं। करीब आठ क्लास चल चुके हैं आप सभी के लिए, दो दो तीन तीसरा चैप्टर तीसरा चैप्टर आप सभी के लिए स्टार्ट है। <clears throat> तो आप लोग कन्फ्यूज मत होइए। तो काफ़ी लोग सोचते हैं सर कितना आ, कितना सब्जेक्ट का पेपर देना, qualifying paper पहले बता दो आखिर qualifying paper क्यों होता है, क्योंकि स्टूडेंट जो होते हैं ट्वेल्थ बेसिस पे एडमिशन लेते हैं और letral Entry, letral Entry मतलब डायरेक्ट सेकंड ईयर एडमिशन, यानी अब आपको फर्स्ट ईयर के कुछ सब्जेक्ट होते हैं जिसको क्वालिफाइंग करना पड़ता है और रेगुलर सब्जेक्ट होता है नॉर्मल, यानी आपको दिखाना पड़ता है हाँ आप लोग इसके एलिजिबल हैं, आप लोग सेकेंड ईयर में एडमिशन लेने लायक हैं, इसलिए आपका आपका जो है पेपर होता है। और ये देखिए नंबर आपका जुड़ेगा नहीं, लेकिन आपको उसमें क्वालिफाइंग करना पड़ेगा, पास होना पड़ेगा, सत्तर नंबर मिनिमम होता है, पास करना पड़ेगा। अगर जब तक उसको पास नहीं करेंगे तब तो आपका जो रिजल्ट होगा, भले आपको फाइनल ईयर तक अभी जो सेकंड और थर्ड ईयर का, सेकंड और थर्ड ईयर यानी फाइनल ईयर का जो भी सब्जेक्ट है अगर पास भी कर लेते हैं, अगर पास भी कर लिया तो भी आपका रिजल्ट फाइनल नहीं माना जाएगा, क्लियर नहीं माना जाएगा, आपका उसमें बैक ही माना जाएगा, मतलब आपका परसेंटेज नहीं जुड़ेगा लेकिन आपका एक प्रकार से बैक माना जाएगा, उस पर लिखा रह जाएगा रिजल्ट इनकम्प्लीट या कुछ और भी लिखा रहेगा। तो इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा कैसे पढ़ना है, मेरे चैनल के साथ जुड़िए और मैं पेपर भी प्रोवाइड करूँगा काफ़ी कुछ। अब चलिए पूरा डिटेल में बताता हूँ qualifying paper आपको पता हो क्यों होता है, <clears throat> तो आप लोग परेशान हो। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं आप सभी का lateral entry qualifying paper total कितने होते हैं। तो देखिए letral Entry जो qualifying paper होगा केवल पास करना होता है, केवल टोटल सिक्स पेपर्स, यानी आपका जो पूरा पेपर देना है कितना, छः पेपर देना। परेशान ना हो, छः पेपर एक साथ नहीं देना आपको, तीन दिन के पेयर में देना है। अभी पूरा बताऊंगा कैसे कैसे देना है। और साथ में देखिए ये जो पेपर होगा किस तरह से होने वाला है, यानी कौन कौन सा सब्जेक्ट है और कितने कितने सब्जेक्ट किस सेमेस्टर में होंगे, इस चीज़ को भी मैं बताऊंगा। तो चलिए दूसरे स्टेज पे चलते हैं। दूसरा देखिए आपका टोटल सिक्स पेपर में तीन सब्जेक्ट पहले बात करते हैं। आपका है applied math first, applied physics first and applied chemistry, यानी <clears throat> आपका एक रहेगा पहला सब्जेक्ट, एक रहेगा मैथ फर्स्ट, एक रहेगा अप्लाइड physics फर्स्ट, एक रहेगा अप्लाइड केमिस्ट्री फर्स्ट। अब चलिए बात करते हैं आपका दूसरा टोटल सिक्स पेपर में जो आपका होगा अप्लाइड, <clears throat> चौथा सब्जेक्ट होगा आपका अप्लाइड मैथ सेकंड, पाँचवा होगा अप्लाइड physics सेकंड, छठवां होगा आपका आप कम्युनिकेशन स्किल्स। कम्युनिकेशन स्किल आपको नया लग रहा होगा, हालांकि बिल्कुल भी चिंता मत करिए, आपको पेपर प्रोवाइड किया जाएगा, हेल्प पूरा मिलेगा। हो सकता है क्लासेस भी स्टार्ट करूँगा आप लोग चाहेंगे तो।
अगर आपका सपोर्ट मिलेगा तो मैं क्लासेस भी स्टार्ट कर दूंगा, क्योंकि अगर व्यूज आएगा तो फ्रेंड्स टीचर रखना पड़ेगा आप सभी के लिए, तो थोड़ा सा मैं अपने जेब से पैसे देता हूँ, यूट्यूब पर उतनी अर्निंग नहीं हो पाती है। इससे अगर सपोर्ट मिलेगा, ज़्यादा लोग आएंगे तो उतना अर्निंग हो जाएगा, तो मैं अपने टीचर को नया टीचर रख के दूंगा, क्योंकि इतना पॉसिबल नहीं है मैं सभी सब्जेक्ट पढ़ा दूँ आप आप लोगों के लिए। हालांकि देखिए आप लोगों के लिए एक मैथ अप्लाइड मैथ का फर्स्ट की एक, एक टीचर रख दिया है मैंने, तो आप लोग परेशान हो जाके देखिए, <clears throat> लाइक शेयर करिए। तो देखिए चौथा सब्जेक्ट आपका अप्लाइड मैथ सेकेंड, पाँचवा आपका अप्लाइड फिजिक्स सेकेंड, छठवां आपका कम्युनिकेशन स्किल। और चलिए बात करते हैं अब ये पेपर कब कब होंगे, कैसे होंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें, देखिए यहाँ पर अप्लाइड मैथ फर्स्ट का मैंने ऑलरेडी क्लास स्टार्ट किया है, एक न्यू टीचर आप सभी के लिए रख दिया है, तो आप लोग जाइए क्लास देखिए, कोई भी प्रॉब्लम होगी कमेंट करिएगा। और एक चीज़ आप अगर ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, आप लोग पीडीएफ में, हमारे पीडीएफ में वो चाहते हैं आपका पेपर पीडीएफ में चाहते हो, आप लोग हमारे telegram group और फेसबुक पेज से जुड़ जाइए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे वीडियो के मिल जाएगा, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमारे फेसबुक पेज से पूछ सकते हैं डायरेक्ट मैसेज के थ्रू, एंड मैं वहाँ पर रिप्लाई सबका देता हूँ। अगर आपको कोई और पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से जुड़िए, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एंड अप्लाई physics का मैं शुरू कर रहा हूँ important question series, applied chemistry का भी, आप लोग परेशान ना हों। अब देखिए आपका मैं बात करता हूँ आखिर <clears throat> टोटल सिक्स पेपर होंगे, कब कब होंगे पेपर। तो देखिए आपका जो टोटल सिक्स पेपर है, आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। टोटल सिक्स पेपर है, आपको तीन तीन के पेयर में आपको एग्ज़ाम देना है, यानी तीन सब्जेक्ट एक सेमेस्टर में, तीन सब्जेक्ट एक सेमेस्टर में, यानी एक जो तीन सब्जेक्ट होगा थर्ड सेमेस्टर में होगा और एक होगा फोर्थ सेमेस्टर, यानी आप लोग डायरेक्ट सेकंड ईयर में तो आपका थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर होगा, यानी यानी एक प्रकार से आपको देखा जाए तो आपके लिए फर्स्ट सेमेस्टर में तीन सब्जेक्ट और सेकंड सेमेस्टर में तीन, यानी तीसरे और चौथे, मतलब सेकंड ईयर के तीसरे और चौथे सेमेस्टर में तीन सेमेस्टर, तीसरा सेमेस्टर जो होगा तीन पेपर और चौथा सेमेस्टर तीन पेपर। अब चलिए देखिए बात करते हैं <clears throat> तीसरे सेमेस्टर में कौन कौन सा होगा। तो तीसरे सेमेस्टर में आप सभी के लिए जो पेपर होने वाले हैं, देखिए आपका थर्ड सेमेस्टर यानी इस साल सेमेस्टर में जो इस समय आप प्रेजेंट में पढ़ रहे हो उस सेमेस्टर में आपको कौन कौन सी तैयारी करना है। तो आपको देखिए <clears throat> अप्लाइड मैथ फर्स्ट पढ़ना है, अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट पढ़ना है, अप्लाइड केमिस्ट्री फर्स्ट पढ़ना है, यानी तीन सब्जेक्ट यही पढ़ना है। और मैंने इसकी क्लासेस स्टार्ट की हैं, आप लोग जाके देखते रहिए, तभी आपका क्लियर होगा। क्योंकि और एक चीज़ ध्यान दी-, ध्यान दीजिए आप लोग, जो आपका पेपर होता है, पेपर मतलब बोले तो जो आपका letral Entry का पेपर होता है, आपके जो आपका जो फर्स्ट ईयर आपके साथ तो न्यू एडमिशन जो फर्स्ट ईयर के भी होते हैं साथ में लेते हैं, समझ में आ गया। तो लेकिन जो पेपर मिलेगा आपको letral Entry के लिए क्वेश्चन चेंज रहेंगे एंड फर्स्ट ईयर के लिए भी क्वेश्चन चेंज, यानी दोनों का अलग अलग पेपर बने, इस कन्फ्यूजन ना बने, सेम बनेगा। और हालांकि letral Entry का हर साल पेपर थोड़ा सा हार्ड आता है, मैंने देखा है, इसलिए परेशान ना हो, सब कुछ बताया जाएगा। और दूसरे समय यानी चौथे सेमेस्टर में आपको ऐप करना है। अगर मान लीजिए क्वालिफाई नहीं हुआ फर्स्ट मान लीजिए, तो हो सकता है अगले बैक पे आपको क्लियर कर लेना चाहिए, क्योंकि जब तक आप लोग इस बैक को क्लियर नहीं करेंगे तब तक आप लोगों का जो है क्लियर नहीं माना जाएगा। इसलिए आप लोग जाइए, मेरे इस वीडियो को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर। थैंक यू दोस्तों, all the best, thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो अच्छा लाइक करिए, क्योंकि दोस्तों आपके डिमांड पर ये वीडियो बना है, और आप अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करिए। ज़्यादा जानने के लिए हमारे telegram group और फेसबुक पेज से जुड़े। थैंक यू दोस्तों, ऑल द बेस्ट.